हाय फ्रेंड्स, सो इससे पहले लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कि किस तरह एक काउंटर डिज़ाइन किया जाता है ना। तो मैंने कि मैंने आपको बताया था जो सिंक्रोनस काउंटर्स होते हैं, आप इसमें आप भी बना सकते हो। आपका मतलब ज़ीरो से लेके one two three four five, अगर मान लो तीन बिट का है तो मैक्सिमम ज़ीरो से लेके सेवन तक जा सकते हो, टू बिट का तो ज़ीरो से लेके थ्री तक जा सकते हो, है ना। तो सिंक्रोनस काउंटर्स क्या हैं कि जिनको आप किसी भी सीक्वेंस का काउंटर बना सकते हो। जैसे आपको मैंने पहले एग्जांपल में ज़ीरो से लेके फाइव वन, वन से फाइव, फाइव से फोर से थ्री, कहीं से भी स्टार्ट करके बना सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे आप भी बना सकते हो, डाउन भी बना सकते हैं। डाउन का मतलब आप जो है उल्टा शुरू करें। तो मैंने एक एक एग्जाम्पल आपको ना एक अप का और एक डाउन का और बता देता हूँ, फिर उसके बाद हमारे कंप्लीट हो जाएगा। बाकी की डिटेल्स देखेंगे जब हम previous year questions को करेंगे, ठीक है, GATE के। तो सबसे पहले मैंने आपको स्टेप बताया था। तो चलो हम एक काम करते हैं, इस बार मैं टास्क लेता हूँ टी फ्लिप फ्लॉप से हम लोगों को अप काउंटर बनाना है, है ना। टी फ्लिप फ्लॉप आपको, तो टी फ्लिप फ्लॉप तो आपको पता ही होगा, जब ज़ीरो होता है तो प्रीवियस स्टेट रहती है, वन होता है तो जो भी आउटपुट होता है वो आपका टॉगल हो जाता है, क्यू बार हो जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है आपको, मैंने बोला है कि आपको अप काउंटर बनाना है। तो अप काउंटर का मतलब क्या है, पहले आपके ज़ीरो ज़ीरो स्टेट होगी, ज़ीरो से ज़ीरो वन जाएगी, वन से वन ज़ीरो जाएगी, फिर वन वन जाएगी। मैं दो बिट का बना रहा हूँ सिर्फ, है ना। तो आपको ये बनाना है। उसके बाद आपको state table, state table easily बना सकते हो। ज़ीरो ज़ीरो है, नेक्स्ट आपका ज़ीरो ज़ीरो है तो ज़ीरो वन है, और ज़ीरो वन है तो ये वन ज़ीरो है, वन ज़ीरो है तो ये वन वन है, वन वन है तो ये ज़ीरो ज़ीरो है। ये आपके स्टेट टेबल वन के आगे। अब इसके बेस पे आपको देखना है, ये तो आपका क्या था, ये आपका क्यू वन मान लो, this is Q zero, this is Q one plus, this is Q zero plus. अब यहाँ पे टी फ्लिप फ्लॉप देखो क्या होगा, है ना। ज़ीरो से अगर देखो यहाँ पर ज़ीरो से ज़ीरो रहा है, है ना, तो सीधी सी बात है आपका जो है यहाँ पर जो है यहाँ पे आपको दो फ्लिप फ्लॉप टी वन और टी नॉट करके दो फ्लिप फ्लॉप्स बनाने होंगे, है ना। तो अब फिर इनको देखेंगे बारी बारी से। ज़ीरो से अगर वन हो रहा है तो इसका मतलब टी वन हो रहा होगा, ज़ीरो से ज़ीरो है तो डेफिनेटली ज़ीरो रहा होगा, है ना। इस तरह करके आप सारे को कर लेंगे, ठीक है। मैंने ऑलरेडी करके रखा हुआ है ताकि आप लोगों का टाइम सेव हो जाए, है ना। उसको देखते हैं। मैं टी फ्लिप फ्लॉप से दो बिट का काउंटर बना रहा हूँ। मैंने ज़ीरो से वन गया, वन से वन ज़ीरो गया, वन वन गया, और इसी तरह क्या है कि इसकी मैंने स्टेट्स लिखी ज़ीरो ज़ीरो, है ना। नेक्स्ट स्टेट क्या आएगी, ज़ीरो वन। अब ज़ीरो वन होगा, फिर उसके बाद नेक्स्ट वन ज़ीरो आएगी, वन वन है यहाँ पे, वन ज़ीरो है, टू है, अगला थ्री आएगा, थ्री से नेक्स्ट स्टेट ज़ीरो आएगी, है ना। तो मतलब ज़ीरो से वन पे जाएगा, ठीक है ना, वन से फिर ये टू पे जाएगा, फिर टू से थ्री पे जाएगा, थ्री से फिर ज़ीरो पे आ जाएगा। अब इसी के बेस पे आपको टी वन और टी नॉट क्या होगा ये पता लगाना है।
देखो जहाँ जीरो था, जीरो से जीरो पे रहा है यहाँ पर, तो इसका मतलब क्या है, कुछ भी आपका टॉगल जीरो रहा है। अगर जीरो से वन हुआ है तो टॉगल आपका वन रहा है, जीरो से वन रहा है टॉगल वन रहा है, वन से जीरो रहा है तो टॉगल आपका यहाँ पर वन रहा है, यहाँ वन से वन रहा है तो टॉगल आपका ज़ीरो रहा है, जीरो से वन रहा है तो यहाँ पे आपका टॉगल हुआ है, यहाँ वन से ज़ीरो हुआ है टॉगल हुआ है, वन से ज़ीरो हुआ है तो टॉगल हुआ है। तो ये टी नॉट जो है ये सारे वन के वन है, तो ये आपका टी नॉट अल्टीमेटली आपका वन आ जाएगा। इसके लिए आपको के मैप यूज़ करना पड़ेगा, है ना, इसको सॉल्व करने के लिए। या सिंपली मैं कहूँ यहाँ पे एम वन और एम थ्री के बीच में है, तो यहाँ पे जाकर इनमें कॉमन निकालोगे तो ये कॉमन निकल आएगा, है ना, और दिस इज़ क्यू नॉट, ये जो निकल के आएगा आपका कॉमन क्यू नॉट निकल के आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है ना। This is Q one and this is Q naught plus this is Q, this is Q one bar, this is Q one plus Q naught. Q naught को कॉमन ले लोगे तो Q Q one plus Q one bar आ जाएगा, that is equal to one. तो you will get T equal to T naught, है ना। सर्किट इंप्लीमेंट करना आसान है। दो आप यहाँ पर जो फ्लिप फ्लॉप लगा दो, टी फ्लिप फ्लॉप लगा दो, एक में टी वन है, ये टी टू टी नॉट है, और टी वन नॉट पे आपको वन देना है, और यहाँ पे जो है टी वन पे क्या देना है आपको, क्यू नॉट देना है। तो इसके आउटपुट को ले जाके इसके इनपुट में फीड कर दीजिए। एक क्लॉक पल्स पे चलेगा, सिंक्रोनस सर्किट है जैसा हम जानते हैं, और ये जो सर्किट है काम कर जाएगा, है ना। तो इस तरह आप दो बिट का अप काउंटर डिजाइन कर सकते हैं easily. Okay, come back to the next point. अब आपको क्या करना है, दो बिट का काउंट डाउन, डाउन काउंटर करना है जे फ्लिप फ्लॉप पे। दूसरा एग्जांपल मैंने डाउन काउंटर कर लिया है, दो का इसलिए लिया कि सिंपली बन जाएगा ये, है ना। तो उसके बाद जे के फ्लिप फ्लॉप लिया है, इस बार मैंने अलग फ्लिप फ्लॉप लिया है। तो डाउन काउंटर का मतलब क्या है आपका दोस्तों, अगर मैं डाउन काउंटर के बारे में बात करूं तो ये डाउन काउंटर कहाँ से शुरू होगा, अगर आपको मैं बोलूँ तो वन वन से लेके थ्री आएगा, फिर टू जाएगा, फिर वन आएगा, वन से फिर जीरो जीरो आएगा, फिर वन वन आएगा। तो इस तरह ही लूप में घूमता रहेगा, ठीक है ना। तो ये जो है काउंटर का मतलब पहले वन वन से शुरू होगा, फिर वन ज़ीरो, फिर जीरो वन, फिर जीरो जीरो, और इस तरह ही लूप में घूमता रहेगा, ठीक है। तो मैं बस इसी को लिख रहा हूँ, वन वन है, फिर उसके बाद वन ज़ीरो आएगा, वन ज़ीरो है तो जीरो वन आएगा, जीरो वन है तो जीरो जाएगा, फिर जीरो जीरो से फिर ये आएगा, यानी इस स्टेट से इस पर आएगा, फिर इस स्टेट से इस पर आएगा, इस स्टेट से इस पर आएगा, इस स्टेट से इस पर आएगा, ठीक है। अब आपको इसी के बेस पे देखना है कि इसको एक्साइटेशन टेबल देखनी है, है ना। एक्साइटेशन टेबल याद करने का मैंने आपको पहले ही बोला था, ये याद करनी पड़ेगी, ट्रिक बनानी पड़ेगी, है ना। जैसे मैंने जेके के लिए क्या फ्लिप बनाई हुई है ट्रिक, है ना, यहाँ पे मैंने कॉर्नर में लिखा हुआ है साइड में, है ना, जैसे zero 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 one one zero one one, तो जेके के लिए क्या मैंने जीरो वन एक्स एक्स बनाई हुई है, उल्टा चलो जीरो वन एक्स एक्स करके बनाया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, वन से वन है, तो वन से वन के बीच में क्या है, जीरो एक्स है, है ना। तो वन से वन रहने के लिए जीरो एक्स हो गया, ठीक है ना। वन से जीरो गया है, वन से जीरो गया है, तो क्या है, एक्स वन हो गया है यहाँ पे, है ना, क्रॉस वन हो गया है, इट मीन्स डोंट केयर, है ना। यहाँ पे मैं एक्स से प्रोनाउंस कर रहा हूँ, but it is don't care basically, okay. फिर उसे वन से जीरो हुआ है, वन से जीरो हुआ है तो एक्स वन और जीरो से वन हुआ है तो आपका वन एक्स हो गया, ठीक है ना। एम वन में कि इसमें जीरो से जीरो रहा है, जीरो से जीरो पे जीरो एक्स आ जाएगा और वन से ज़ीरो हुआ है अगेन आपका एक्स वन आ जाएगा यहाँ पे, जीरो से जीरो, क्योंकि ये क्यू वन के लिए है ना, तो क्यू वन के लिए J K J K one one flip flop responsible होंगे, क्यू नॉट के लिए आपका जे के नॉट ये रेस्पॉन्सिबल होंगे, ठीक है। तो जीरो से वन होगा तो जीरो से जब आपका वन जाएगा दिस इज वन एक्स आ जाएगा, है ना, और जीरो से वन रहेगा तब आपका यहाँ पे जीरो से वन रहेगा तो वन एक्स आ जाएगा, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे डोंट केयर है, अगर इसको पूरा का पूरा बनाओगे ना तो it will be equal to one, है ना, ये पूरा का पूरा क्वाड कंप्लीट हो जाएगा यहाँ पे सारे के सारे। इसको अगर बनाओगे भी ना चार में तो ये जो है वन हो गया, एक क्रॉस हो गया, यहाँ वन क्रॉस, तो चारा का चारा कवर हो जाएगा। जब सारा कवर हो जाता है कि ma'am that is equal to one, यहाँ भी वन हो जाएगा, जे भी वन हो जाएगा। अब जे वन और के वन को देखेंगे हम लोग यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पर दोस्तों जे वन के लिए क्या है आपको, यहाँ पर देखो एम टू पे है आपका वन और बस एम वो टू पे वन है, है ना, के के लिए यहाँ पर के हो गया तो टू पे वन है और बाकी जीरो और ये जो है वन और जीरो पे यहाँ पे डोंट केयर है, ठीक है, और यहाँ पर थ्री पे आपका ज़ीरो है। तो ये इसमें आप पेयर बना लेंगे तो K one equal to Q naught bar आ जाएगा, ठीक है। जी के लिए भी बना के बनाएंगे यहाँ पे तो आपको पता चल जाएगा ये पेयरिंग इस तरह बन जाएगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो है एम वन जीरो है तो यहाँ पे ये बाकी के दो डोंट केयर है, तो डोंट केयर में से एक यूज़ कर लेंगे हम यहाँ पे, ये क्यू नॉट आ जाएगा और इस तरह सर्किट आपका यहाँ पे बन के सामने आ जाएगा। जे के फ्लिप फ्लॉप बनाया है ना, जे नॉट वाले में क्या करना है, यहाँ पर जो वन देना है, जे में भी के में भी वन देना है, क्यू नॉट आ जाएगा, क्यू नॉट बार को हम जाके फीड कर देंगे जी वन और के वन के अंदर, है ना। तो ये डाउन काउंटर की तरह बिहेव करना शुरू कर देगा ये जे के फ्लिप फ्लॉप, ठीक है। तो बेसिकली इन दो एग्जाम्पल्स से मैंने आप लोगों को बताया था कि किस तरह आप काउंटर्स को काम में ला सकते हैं, अलग अलग फ्लिप फ्लॉप से डिज़ाइन कर सकते हैं, है ना। तो मैंने ये टी फ्लिप फ्लॉप से बनाया, ठीक इसी तरह आप कर सकते हो, कोई भी सीक्वेंस ले सकते हो। अप और डाउन का मतलब समझ में ही आ गया होगा, है ना, बहुत ही सिंपल सा है, जो ज़ीरो से लेके आगे बढ़ती हुई जा रही है दैट इज़ अप, और जो उल्टा आ रही है गिनती, मान लो कि चार बिट का है तो कहाँ से शुरू होगा, है ना, it will start from fifteen से लेके फोर्टीन, थर्टीन, ठीक है, ट्वेल्व, इलेवन, इस तरह ही कंटिन्यू चलता हुआ आएगा, लास्ट में जीरो जीरो पे हो जाएगा बंद, है ना। तो ये कीजिएगा। थोड़ा सा एक टिपिकल एग्जांपल अगर आप लोगों को ट्राई करना है तो मैं बता देता हूँ, ऑरली बता दे रहा हूँ, आप खुद ट्राई करना, है ना। तो वो एग्जाम्पल मैंने आप लोगों के लिए क्या है, मैं आप लोगों के लिए एग्जाम्पल दे देता हूँ। एक काम करना, आप लोग एक काउंटर डिज़ाइन करना जो क्या करेगा, बी सी डी को काउंट करेगा, है ना, बाइनरी कोडेड डेसिमल्स को काउंट करेगा। तो क्या होगा, चार बिट की होती हैं बी सी डी, जीरो से लेके वन जीरो जीरो वन तक आएगा और बाकी की सारी क्या हो जाएंगी, डोंट केयर कंडीशंस हो जाएंगी, है ना। और एक काउंटर डिज़ाइन करना है ना, जीरो जीरो से लेके नेक्स्ट क्या होगा, जीरो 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 वन हो जाएगी नेक्स्ट स्टेट, है ना, जीरो वन से फिर इस तरह आएगी और उसको काउंट करके इसी, इसी प्रोसीजर से बना के एक बार देखना, ठीक है ना। तो आपको चार एक्सप्रेशंस निकल के आएंगे डी फ्लिप फ्लॉप से बनाना। ये आपके लिए छोटा सा होमवर्क है अगर आप लोग ट्राई करना चाहें, है ना, इजीली हो जाएगा और एक बार कॉन्फिडेंस आ जाएगा जब आप इसको बना लेंगे। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट लेक्चर में दोस्तों मैं मिलता हूँ आप लोगों को कि किस तरह अगर आपको एक सर्किट गिवन है तो मैं उससे मॉड फाइंड आउट कर सकता हूँ, है ना। क्या एक इसका प्रॉपर तरीका होता है और मैं क्या तरीका यूज़ करता हूँ, किस तरीके से मैं जल्दी से, मैं क्या मोस्टली लोग उसी को यूज़ करते हैं, तो किस तरीके से हम जल्दी से फाइंड आउट कर लेते हैं, है ना। तो शुक्रिया दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नई चीज़ के साथ। Thank you.